बठिंडा पंजाब से।
हाँ जी।
SaintRampalji महाराज जी से नाम दीक्षा कब लिया आपने?
2009 में जी।
सर, SaintRampalji महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएँ करते थे?
मंदिर में पुजारी थी। मंदिर की भक्ति करते थे जी, हनुमान जी की। हनुमान जी हमारा इष्ट था, हनुमान हनुमान जी का ही हमारा गुरु धारण किया हुए थे। हमारा जो परिवार है वो हनुमान जी से ही संबंधित रखता है और उन्हीं की जोत बत्ती, उन्हीं की आराधना पूजा करता है।
सर, किस तरह से आपने किस प्रकार से पूजाएँ की है, आप हमें बताना चाहेंगे?
हमने जी मंदिर में रह करके जैसे बयालीस बयालीस दिनों के व्रत किए, हवन यज्ञ किए, मतलब जैसे ग्रहण कोई जाता है तो उसमें हवन यज्ञ किया, मतलब कोई भी ऐसा त्योहार नहीं था जो खाली चला जावे। और उसमें हम पैसा कमाने के इच्छुक नहीं थे, सिर्फ हम इच्छुक इस बात के थे भी ये विषय क्या है, हमने किस धारा में जाना है, हमारा मोक्ष कैसे होगा, जन्म मरण से कैसे छूटेंगे, हमारा जो पुण्य है कहाँ लग बढ़ता जाएगा और उस पुण्य से हमारा आगे जा करके भगवान के खाते में जाएगा या नहीं जाएगा, ये तो हमारे को नहीं पता था कहाँ जाएगा, पर इतना जरूर था कि भी हनुमान जी हमारा खाता आगे जा करके देंगे और फिर हमारा कल्याण हो जाएगा। इस धारा से हम बहते गए और चलते गए और हमने खूब मतलब मंदिर में अपने शरीर को इतना सुखा दिया, इतना सुखा दिया कि अगर इसके अंदर दो गिलास भी जल डालें तो वो भी वापिस आ जाता था और वो अंदर नहीं जाता था। अंदर की जो फैक्ट्रियां थी नीचे की, वो बिल्कुल काम करना हट गई थी और भूख प्यास बिल्कुल मतलब अपनी जगह ठहर गई थी, बहुत ही कम हो गई थी।
तो एक तरह से आपने अन्न आहार करना छोड़ दिया था।
हाँ जी, और बहुत ही कम, मतलब जैसे एकादशी आ गई उसका व्रत कर लो, मतलब व्रत हमने इतने किए कि महीना में ना 20 दिन या 15 दिन तो हमारे व्रत में चले जाते थे।
तो सर, आप एक तरह से निराहार रहते थे, आपने इतनी सारी पूजाएँ साधनाएँ की है, तो सर उसके बाद आप SaintRampalji महाराज जी से कैसे जुड़ गए?
SaintRampalji महाराज जी से इसलिए जुड़ गई, हमारे पास एक एपी सिंह नाम का जो संत रामपाल जी से का अनुयायी था, उन्होंने हमारे को ये ज्ञान दिया भी ज्ञान ये है, आप किससे जुड़े हुए हो? पहले उन्होंने पूछा, मैंने कहा हनुमान जी से, हनुमान जी हमारा इष्ट है और उनसे जुड़े हुए हैं। वो कहने लगे भी ये जो देवी देवता है ये जन्म मरण में है। मैंने कहा भी उनसे हाँ जन्म मरण में है, पर मैंने कहा ये आगे हमारा जो काम है परमात्मा से कर देंगे क्योंकि इनकी पहुंच वहां लग है, हमने ये मान रखा था और वो अपना काम हो जाएगा। वो कहने लगे नहीं कर सकते। मैंने कहा क्यों नहीं कर सकते? तो कहने लगे आप पढ़ लो। उन्होंने मेरे को दो बुक दी, गहरी नजर गीत, गहरी <clears throat> नजर गीता थी उनके पास, और एक थी आध्यात्मिक ज्ञान गंगा, और एक मोटी पुस्तक थी भक्ति के सौदागर का संदेश। उस पुस्तक से मैंने दो दिन में सारा स्ट्रेचर उनका पढ़ दिया, दो ही दिन में। तो दो दिन में पढ़ने के बाद मैंने उनको कहा भी आप ये अपनी बुक ले लो, मैंने पढ़ दी। मैंने कहा जो ये ज्ञान है, मैंने कहा ये तो किसी ऐसे संत का है जो तत्वदर्शी संत है। मैंने कहा अगर वो संत होया फिर तो ठीक है, अगर वो संत नहीं होया, उसको ये ज्ञान कहीं से मिल गया तो वो तो दुनिया को लूट करके खा जाएगा। मैंने कहा छोड़ेगा नहीं किसी कीमत पे भी, क्यों मैंने कहा ये ज्ञान नीट एंड क्लीन है और फाइनल है, क्योंकि इससे पहले के ज्ञान में तो हम सुलझे हुए हैं, पर इस ज्ञान में हम उलझे हुए हैं।
सर एक बात बताइए, आप एक मंदिर में पुजारी रहे हैं, आपने एकदम से कैसे निर्णय कर लिया कि संत रामपाल जी महाराज जी की जो पुस्तकें हैं उनमें जो ज्ञान है वो बिल्कुल सही है और आप जो पहले कथाएं करते थे वो सही नहीं है, ये निर्णय कैसे किया आपने?
ये निर्णय इसलिए किया, हम, हम जब कथा करते थे उसमें जैसे देवी पुराण में आता है आविर्भाव और तिरोभाव, तो उसमें हम क्या करते थे, एक अटकल लगाते थे। अटकल लगाने से सामने कथावाचक जो सुनते थे उनको किसी को पता नहीं लगता था भाई पंडित जी क्या कह रहे हैं, क्या नहीं कह रहे हैं और किस प्रकार से आगे जा रहे हैं डायरेक्शन को लेकर के। तो उसमें एक हेरा फेरी होती थी। अगर हम वहां सच बोलें तो मंदिर से बाहर निकलना पड़ता है, अगर हम सच न बोलें तो हम पाप के भागी भी वहां, वहां, क्योंकि हमारे को खुद ही ज्ञान नहीं भी आविर्भाव क्या है, तिरोभाव क्या है, ब्रह्मा विष्णु महेश के बारे में ये बात होती थी वहां। तो हम अगर हम कहें ब्रह्मा विष्णु महेश का वहां जन्म और मृत्यु है, तो उसमें एक प्रेशर बनता है कि ब्रह्मा विष्णु महेश का अगर जन्म मरण है तो आप पूजा किसकी कर रहे हो, तो आप किसके ऊपर ठहरे हो और क्या कर रहे हो ये, तो उसमें तो उसी टाइम फैसला हो जाता है, गेट आउट फ्रॉम here.
तो कहने का मतलब ये था कि आप चाहते हुए भी लोगों को ये नहीं बताते थे कथा के दौरान कि ब्रह्मा विष्णु महेश की मृत्यु या जन्म होता है। यदि आप ऐसा बताएंगे तो लोग आपके ऊपर सवाल उठाएंगे कि भगवान कौन है।
हाँ, तो हमने भगवान के बारे में ज्ञान नहीं था बिल्कुल, हमने तो देवी देवताओं के सतर तकर ज्ञान था और जो दूसरों का लिखा हुआ था वो भी, और जो पुराणों के अनुसार हम कथा करते थे, जहां भी ये तत्व ज्ञान की बात आती थी वहां से अटकल लगा करके हम आगे चले जाते थे और माई या कथा सुनने वाला खुश हो जाता था। हमारी तो इतनी ही पहुंच थी।
सर एक बात बताइए, जैसे कि आप पुजारी थे सर, श्रद्धालुओं के मन में ये रहता था कि ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान है, लेकिन आपको पता था कि देवी पुराण में लिखा हुआ है कि इनका जन्म और मृत्यु होता है, तो आपके मन में ये सवाल तो जरूर था कि ब्रह्मा विष्णु महेश से भी ऊपर कोई भक्ति है। तो क्या संत रामपाल जी महाराज जी की किताबें जो आपने पढ़ी, उनका लिटरेचर जो आपने पढ़ा, तो आपको क्या उन सवालों का जवाब मिला जिनको जानने के लिए आप भी उत्सुक थे?
हाँ जी, उन, उनके जवाब हमारे को मिले। जो हम संत रामपाल जी से ने हमारी जो ज्ञान की भूख थी वो बिल्कुल बिल्कुल ऐसे बिठा दी कि आपको और ज्ञान की जरूरत नहीं है और ये ज्ञान फाइनल है। अगर और किसी के पास कोई ज्ञान हो ऐसा तो गुरुजी कह हमारे कह रहे हैं कि मैं भी वहीं चल पड़ूंगा उस ज्ञान के पास और हम सारे चल पड़ेंगे। लेकिन मेरे को पता था भी जो अब ये ज्ञान है ये नीट एंड क्लीन है और फाइनल है, क्योंकि मैंने जो जहां जहां जिस तथ्य को लेकर के मैं अटका हुआ था इस पे, इस पे तो हमारे को हनुमान जी ने भी मेरे को बताया था भी आप पिछले जन्म के जो ऋषि मुनि तपस्वी थे बड़े जबरदस्त थे, लेकिन मैंने उनको उन्होंने कहा भी आप गिर गए वहां। मैंने कहा भी चलो सुंदरा सुरा सुंदरी में कहीं फंस गए होंगे, ऋषि मुनियों को तो ये गिरे यहाँ आकर के, पर उन्होंने कहा नहीं वहां नहीं गिरे आप, तो मैंने किया कैसे गिरे? कहा आप गुरु वाले सत्र से गिरे हो, क्योंकि गुरु वाले सत्र का फिर मैंने को पता लग गया, जब लग हम गुरु को पूर्ण परमात्मा नहीं समझेंगे तब लग हम पार नहीं होंगे। ये हमारा, हमारा फॉल्ट था उसमें, पिछली जन्म की भक्ति का फॉल्ट तब समझ में आया भी ये फॉल्ट लेकर के हम यहीं के यहीं धक्के खा रहे हैं। तो जब हम गुरु जी के पास इसी हिसाब से रहे और उसके बाद में मैंने तो ये इच्छा ही नहीं थी मैं नामदान लूं, लेकिन गुरु जी ने मेरे को नामदान दिया जबरदस्ती। जबरदस्ती का मतलब है यानी कि अंदर से अपने आप, मेरे को पता ही नहीं लगा मैंने ये कर लिया। और मैंने तो मेरी मिसेज के हिसाब से नामदान लेना था, ये उन्होंने बताया था।
सर, अमूमन हम देखते हैं कि SaintRampalji महाराज जी से वही लोग नाम दीक्षा लेते हैं जो किसी न किसी बीमारी से पीड़ित है। क्या आपने भी कोई बीमारी का निदान पाने के लिए SaintRampalji महाराज जी से नाम दीक्षा ली थी या फिर ज्ञान आधार बनाकर ही SaintRampalji महाराज जी से नाम दीक्षा ली?
नहीं, हमारे इससे <clears throat> कोई संबंध नहीं है। बीमारी को तो मैं इस प्रकार से समझता हूँ कि चलती रहती है कुछ ना कुछ बीमारी आदमी के साथ, क्योंकि जब शरीर बनया है उसमें कोई ना कोई फैक्ट्री काम करना हट जाती है, कोई खास विषय नहीं है। लेकिन मेरा एक खास विषय था भी ये ओरिजिनल सच क्या है, परमात्मा के विधान क्या है, परमात्मा किस प्रकार से पाया जाता है, ज्ञान का अंत क्या है।
सर देखिए, जब हम अन्य देवी देवताओं की पूजा करते हैं तो उनसे रिद्धि सिद्धियाँ भी आ जाती है, जैसा कि हमने सुना है। आपको इसके बारे में अच्छे से पता होगा क्योंकि आप तो मंदिर में पुजारी भी रहे हैं। आपका क्या अनुभव रहा है आपकी पुरानी भक्ति को लेकर?
हमारा एक बहुत जबरदस्त अनुभव रहा है और उस अनुभव को लेकर के ना आप भी, हमारे पास एक लड़का था जिसका नाम है रामू, हिसार में जो काम करता है, उसने इस भक्ति को किया है आन उपासना को, जिसको उसको बोलते हैं भाई या तो मैं मर जाऊंगा या देवता मेरे सामने हो जाए और मैं भूखा मर जाऊंगा, जिसको अड़ियल साधना कहते हैं। तो उस अड़ियल साधना को लेकर के उन्होंने किया है। उनका एक जब बैठ जाते थे तो एक सेकंड में जो फेस था हनुमान जी का बन जाता था, जैसे हनुमान जी का मतलब ऐसे फुलिया हुआ फेस है वो बन जाता था। फिर उसके बाद में उसी सेकंड के बाद विष्णु जी का, उसी सेकंड के बाद ब्रह्मा जी का, उसी सेकंड के बाद देवी का, बाली, नल, नील, अंगद, सुग्रीव, मतलब फेस बदलते जाते थे। जैसे हम फिर गुरुजियों ने जो समझाया वो बिल्कुल पूरा सच है भी। जैसे हम रिमोट से टीवी को चलाते हैं और चैनल बदलते जाते हैं, वहां चैनल फेस के बदलते थे। तो फेस के बदलने से फिर हम जब दुख फिर भी कहीं ना कहीं जीव का वहीं खड़ा, उससे पता लगता था भी चैनल तो खुल गए देवी देवताओं के, यानी कि फेस सिद्धि आपको मिल गई, लेकिन दुखों की धारा में कोई परिवर्तन नहीं है वहां। चाहे आपका शरीर गल रहा है चाहे नहीं गल रहा है, भूख लग रही है या नहीं लग रही है, वहां कोई परिवर्तन नहीं होता था उस साइड में। इस साइड में परिवर्तन होता था भी आप रिद्धि सिद्धि में यहाँ से यहाँ आ गए, यहाँ से यहाँ आ गए, यानी कि आपका रिद्धि सिद्धि का जो स्तर था वो बढ़ता जाता था।
सर देखिए, जैसा आज का समाज है, इतनी सिद्धियाँ भी अगर किसी को मिल जाए तो वो फुला नहीं समाता। यहाँ तक कि आज का जो दौर है वो चमत्कार को ही नमस्कार करता है। इतनी सारी रिद्धि सिद्धियाँ होने के बावजूद भी, जैसा कि आपने अपना अनुभव बताया कि देव देवताओं तक आपकी बातचीत हो जाती है, तो फिर ऐसे में लोग एक संत से नाम दीक्षा लें, वो भी एक साधारण संत से, जिनकी वेशभूषा भी साधु संतों जैसी नहीं है, तो इस बात को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? क्या रिद्धि सिद्धियाँ अपने आप में लोगों को प्रभावित नहीं करती क्या?
रिद्धि सिद्धि तो एक ऐसे है, अगर आपने समाज को अपने पीछे लगाना है, पैसा खींचना है, अगर अपना मतलब कुल नाश करना है, तो उस रिद्धि सिद्धि के जकड़ में आप रहिए, और आप जब आपका बैंक बैलेंस खत्म हो जाएगा तो आपका सब कुछ ड्रॉप हो जाएगा। जैसे एक तांत्रिक है, तांत्रिक का ऐसे सत्यानाश नहीं होता, उसका तीसरी पीढ़ी में जाकर के सत्यानाश हो जाता है। मैं आपको पचास उदाहरण ऐसे दूं जो तीसरी पीढ़ी में बिल्कुल ड्रॉप हैं। जैसे मंदिर का पुजारी है, मंदिर का पुजारी तीसरी पीढ़ी के बाद चल ही नहीं सकता, क्योंकि वहां पर लिखा है, जैसे भीष्म पिता में कहते हैं भाई पतित आदमी का दान नहीं खाना चाहिए। अब हमने दान के बारे में पता लगा, भाई पतित आदमी का दान नहीं खाना चाहिए, इसका मतलब क्या होया? भी दान कोई भी है, दान खाने से हमारी जो औलाद आगे पैदा हुई है वो, वो उस दान से हुई है, और वो दान कैसा है, उस दान के पीछे क्या-क्या इच्छाएं जुड़ी हुई हैं, वो सब हमारी औलाद को भुगतना पड़ता है। अगर हम चोरी से अनाज पैदा किया या चोरी करके बच्चों को पाला, हमारे बच्चे तो चोर होंगे, क्योंकि वो चीज हमारे लिक्विड में भी आ जाती है, और जब लिक्विड में आ जाती है अंकुर तो वैसे ही फलीभूत होगा।
तो सर एक बात बताइए कि एक समय था जब आप SaintRampalji महाराज जी को एक परमात्मा मानते थे और जब आप सत्संग सुनते थे तो आप यही महसूस करते थे कि नहीं, SaintRampalji महाराज नहीं, परमात्मा बैठे हैं। लेकिन आज जबकि SaintRampalji महाराज जी जेल में हैं, तो क्या आज भी आपकी आस्था वैसे ही है? क्या आज भी आप उसी नज़र से SaintRampalji महाराज जी को देखते हैं?
हाँ, संत रामपाल जी पहले भी परमात्मा थे, अभी भी परमात्मा है, पर उसमें जब हमारे ग्रंथों में लिखा हुआ है उसके ऊपर आइए बिल्कुल सीधा भी, संत की करनी बल नहीं देखना चाहिए, उसकी कथनी में देखो, उसकी अगर कथनी को देख करके आप आगे चले जाओगे। अगर उसके साथ क्या होता है संत के साथ, संत तो समय समय पे आते हैं, ये तो है नहीं भी संतों की कोई लाइन लग रही है। दो संत पृथ्वी पे टिक नहीं सकते कभी भी, क्योंकि संतों की पंक्ति नहीं होती, हीरों की बोरी नहीं होती, और जो हंस है उनकी डार नहीं होती, और सिंह जो शेर हैं उनके लेड़े नहीं होते, बड़े-बड़े झुंड नहीं होते। तो दो संत जब पृथ्वी पर ठहर नहीं सकते एक ही संत ठहरता है तो एक संत एक साइड और सारा समाज एक साइड, तो उस संत के साथ उसकी कथनी क्या है, बस इसको देखो, उसकी करनी बल ना देखो, क्योंकि उसकी करनी में हमेशा दो तीन निशाने होते हैं। एक निशाने से वो दो तीन तीर मारता है और उसका बाद में पता लगता है। जैसे गुरु नानक जी ने कहा था बसे रहो, और उनको जिन्होंने सेवा करी उजड़ जो, इसका मतलब गुरु किसी ने भी नहीं पता लगा, पर गुरु नानक जी ने खुल खुद उस बात को खोला भी अच्छा बीज सारा को डाल दो, माड़े बीज को टिका रहने दो। तो वही SaintRampalji जब इस पोल पट्टी को खोलेंगे फिर हमारे समझ में आएगी, उससे पहले हमारे समझ में नहीं आएगी। अगर भगवान की बात हमारे समझ में आ गई तो हम भी नहीं फिर, फिर भगवान हो गए, हम मानव कहाँ रहे फिर।
सर, ये तो ज्ञान की बातें थी। यदि बात करें प्रैक्टिकल की, क्योंकि जिस तरह से लोग आज समाज में जी रहे हैं, हजारों ऐसी पीड़ाएँ हैं, मानसिक तौर पर पीड़ित है लोग, आर्थिक तौर पर पीड़ित हैं और शारीरिक तौर पर भी पीड़ित हैं, तो ऐसे में लोगों को तलाश है एक ऐसी संजीवनी की जो लोगों की सारी समस्याओं को दूर कर दे। तो सर, हम आपसे जानना चाहेंगे, क्या SaintRampalji महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या आपको ऐसी समस्याओं से भी निजात मिली जिन समस्याओं को लेकर आज समाज जूझ रहा है?
हाँ, हमारे को उनसे, उन जिन समस्याओं को लेकर के समाज आज जूझ रहा है और जिनको सहन कर रहा है और जिसमें उनके घर भी बर्बाद होते जा रहे हैं, उनको खुद पता है हमारा घर बर्बाद एक भूत ने कर दिया या एक देवी देवता ने कर दिया या किसी ने भी कर दिया या टूना टप्पे के चक्कर में है। आज सबसे बड़ी तो बीमारी ये देखो, हम तो कहते हैं मेरा ये धर्म है, धर्म नहीं है उसका, ये झूठ बोलता है वो। उसको देखो, उसके आगे, आगे देखो, उसने पांच सात मिर्च टांग रखी है, ऊपर नींबू टांग रखा है, उसका धर्म तो है ही नहीं कोई। धर्म कहाँ है, वो तो टूणे टप्पिया वाला है। और जब टूणे टप्पे वहां हम घुस जाते हैं, हमारे पास ये हर बीमारी से, हर किसी से, हर हवा से, हर देवी देवता से, हर पितर से, हर भूत प्रेत से जूझना पड़ेगा आपको, क्योंकि देवी देवता अच्छा,
सर, उन सभी का समाधान क्या है?
उन सभी का समाधान एक ही है। अगर आप SaintRampalji से महाराज से जुड़ोगे, लेकिन जुड़ने के लिए भी मैं पहले कहता हूं भी पहले ज्ञान को समझो। अगर ज्ञान नहीं समझा, वहां जुड़ गए, फिर भाग गए दो महीना, कोई फायदा नहीं। उससे पहले निर्णय लो भी ज्ञान क्या है, बात क्या है, किसमें, किसकी पोस्ट में कितना दम है। उसमें पहले ही लिख गया भी देवी देवताओं के में इतना दम है, पितरों में इतना दम है, भूत प्रेत, भूत प्रेत पिशाच में इतना दम है, काल में इतना दम है, धर्मराज में इतना दम है, परमात्मा में इतना दम है, तो गुरु में कितना दम है पहले ये देख लो, गुरु में कितना दम है। अगर गुरु में दम नहीं है तो वहां जाओगे क्या लेने? तो जा करके भी अगर प्यासे आ गए तो गए क्या लेने? आप तो मतलब ट्रेन में मलमूत्र फैलाने के लिए गए थे फिर।
क्या ये माने कि SaintRampalji महाराज जी में दम है?
हाँ, अगर SaintRampalji में आपको दम नहीं लगता है, उस, उनको तोड़ लो पहले। पहले आप जाओ SaintRampalji से जुड़ोगे, वहां जाकर के कम से कम भी आपकी जो भूत प्रेत पिशाच की छाया है, जो घर में आपके अनबन हो रहा है, आग लगती है, ईंट पत्थर पड़ते हैं, आपके कपड़े सड़ते हैं, आपका टट्टी पेशाब बीच में निकलता है और आप उसको रोक नहीं पा रहे हो किसी कीमत पे भी, वो चीज पहले दिन ही खत्म हो जाएँगी, ये गारंटी है।
आपका क्या अनुभव है इसके बारे में? आपके परिवार का क्या अनुभव है?
मेरा अनुभव ये है, जब हम हमारे परिवार में मिसिज का गला बिल्कुल दाबिया जाता था, मुंह दाबिया जाता था, और छोटे बच्चे थे मेरे, तंग हो जाते थे उस बात को लेकर के, रोते भी थे, क्योंकि अगर मंदिर के पुजारी के बच्चे रोएं और वो बात बाहर जाए,
किस कारण से मुंह दबा दिया जाता है?
ये पितरों के कारण, भूत प्रेतों के कारण। और उसमें ये था, जो भूत प्रेत थे या पितर था, उसका मेरे को पता भी था, लेकिन उसका इलाज मेरे से हो ही नहीं पा रहा था।
सर, आज आप पुजारियों की पोल अच्छे से खोल रहे हो और आपके निशाने लगातार तांत्रिकों पर भी फिट बैठ रहे हैं। बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह भी आप उन लोगों पर खड़ा कर रहे हैं। तो क्या ये जो तांत्रिक क्रिया होती है, भूत प्रेत की जो बाधा होती है, क्या SaintRampalji महाराज उसको ठीक कर देते हैं?
SaintRampalji महाराज उन चीजों को बिल्कुल जाते ही कांटा मार देते हैं।
आगे का क्या अनुभव रहा आपकी पत्नी का?
हमारी पत्नी का ये अनुभव रहा कि जो वो चीज थी जिसको पितर प्रेत कह लो, वो अंदर बैठ गई थी बिल्कुल। वो अंदर बैठने के बाद मैंने उनसे कभी नहीं कहा भाई आप SaintRampalji से जुड़िए या ना जुड़िए, पर मैंने उनको बुक जरूर पढ़वा दी थी सारी। मैंने कहा पांच पांच सात सात पेज करके पढ़ो इनको और इसमें देख लो, अगर जचे तो ठीक है, नहीं छोड़ दो। उन्होंने सारी बुक पढ़ी, उन्होंने अपने आप कह दिया भी अब मेरे पास कोई चारा नहीं है और मैं SaintRampalji के पास मैंने ले चल। मैंने कहा भाई सोच ले, पर ले चलेंगे, पीछे नहीं हटेंगे, पीछे नहीं हटने दूंगा, जो मर्जी हो जाए, मैं तो हटूंगा नहीं। तो उन्होंने कहा ठीक है, पीछे नहीं हटेंगे। तो उसके बाद में हम जब घर से चले तो हमारी मिसिज का एक एक बूंद पेशाब की, मतलब उनको चलने ही नहीं दिया, एक कदम भी चलने नहीं दिया। उसके बाद में फिर हम धक्का कर करके मतलब हम जैसे तैसे पहुंच गए। और हमारी मिसिज ट्रेन में बैठने के बाद में बाथरूम में ही रही, बाथरूम से बाहर ही नहीं आई। और हम जाकर के जाखल उतरे, जाखल का रास्ता पैसेंजर के अंदर दो घंटों का, तीन घंटों का रास्ता है वो ढाई का, तो उसके अंदर तीन ढाई तीन घंटे भाई बिल्कुल वहीं रही, लेटरिन बाथरूम में, ट्रेन में। तो उसके बाद में मेरे को कहने लगे भी तू दवाई लिया, दवाई लिया। मैंने कहा दवाई तो काम नहीं करेगी, चलो फिर भी एक बंदा वहाँ से जाखल से कहने लगा नहीं, वो भी शर्मा जी था, वो हमारी मिसिज को वैसे जानता भी था थोड़ा, मतलब शर्मा होने के नाते वो कहने लगे नहीं यहाँ से निकल करके दवाई लिया। हम चालीस रुपए की दवाई ले आए, मेरे को पता था भी दवाई ने काम नहीं करना, ये कोई और बात है, दवाई तो बहुत दूर की बात है इस चक्रव्यूह में। तो उन्होंने दवाई दी भी। तो उसके बाद में हम जब बरवाड़ा पहुंचे, अगली जब ट्रेन में बैठे फिर भी हम बाथरूम में रहे, यानी कि मतलब बरवाड़ा तक हम बाथरूम में पहुंच गए। और मतलब अंदर से मैं बहुत ही कल्पिया इस बात के लिए भी, इतनी साधना करके इतना कुछ कर करा करके फिर भी रो रहे हैं बात को, और ये कितना बड़ा इस बात का चक्रव्यूह है जो हमारे को टेंशन में और दबोच रहा है। तो उसके बाद में जब बरवाड़ा गए वहाँ, वहाँ जाकर के मिसिज ने चाय पी, क्योंकि हमारी मिसिज ना चाय की बड़ी इच्छुक है, मतलब जो चार बारी दे देते चार बारी छह बारी भी पी लेती है। वह कहने लगी बड़ी स्वाद है, मैंने कहा और पी ले भाई।
क्योंकि गुरु जी के वहाँ ना चाय बहुत ज़्यादा स्वाद होती है वैसे। तो उन्होंने चाय पी, मैंने कहा ठीक है। जब गुरु जी ने आशीर्वाद दिया तो गुरु जी वहाँ से पाँच सात कदम मतलब चार कदम आगे चले गए। गुरु जी फिर दोबारा वापस आए। गुरु जी ने सिर पे हाथ रखा। सिर पे हाथ रखने के बाद में तो मतलब दो तीन मिनट के बाद मिसिज बाथरूम में गई। बाथरूम में निकल जाने के बाद में उनको वहाँ पता लगा, अपने आप बताया उन्होंने भी इतनी बड़ी कोई चीज निकल करके भागी है। और मेरे को पता था वो चीज क्या भागी है। वो एक छोटा बच्चा था कोई छह या सात साल का, जो डेथ हुई हुई थी, वो अंदर उसने जगह बना रखी थी सूक्ष्म रूप से, छोटे रूप से, और वो मतलब योनि के रास्ते बाहर निकली है। और निकली पहले जब गुरु जी ने आशीर्वाद, उसके बाद में मिसिज वहाँ रही, खाना भी खाया, सब कुछ होया, कोई मतलब उन, वो बिल्कुल फ्रेश हो गए, यानी कि उनको कोई भी तकलीफ नहीं है, जीरो तकलीफ है। उसके बाद उसके बाद हम नरवाना से और रेलवे जो स्टेशन है, जो फाटक लगता है, वहाँ से लेकर के कम से कम वो डेढ़ किलोमीटर के आसपास है, और वो पैदल बिल्कुल घोड़े की तरह गई। तो बच्ची भी हमारे कहने लगी कि मम्मी अब कहाँ गई तकलीफ, अब कहाँ गई है? तो मैं मतलब अब अब वो घोड़े की तरह चल रहे हो और पहले एक कदम भी नहीं चल सकते थे। उसके बाद में हमने ये अनुभव वहीं से वहीं लिया, ये अनुभव वहीं है। फिर हमारे को पता लगे अभी जो देवी देवता क्या है, पितर क्या है, भूत प्रेत क्या है, लेकिन जिस घर में भी ये भूत प्रेत पिशाच हैं उस घर में ये एक ही बात करते हैं कि जनानी को या बंदे को यूज करते हैं ये बुरी तरह। और इस अनुभव को लेकर के मैं सबको, किसी के तो ये उखड़े हुए हैं, किसी के दबे हुए हैं। भूत प्रेत पिशाच का साया है पूरे वर्ल्ड में। अगर कोई कहे नहीं मेरे ऊपर नहीं है, उसके पुण्य कर्म है थोड़े से, इस करके वो ऐसे बोलता है।
सर एक और बात आपसे पूछना चाहेंगे, हमने जब उनसे मिलते हैं, उनको दर्शन देते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं, संत रामपाल जी महाराज जब उनको आशीर्वाद देते हैं, तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि संत रामपाल जी महाराज जी से जब आप पहली बार मिलते हैं तो आपकी क्या बातचीत होती है, कैसा आपका अनुभव रहता है?
सर जी आपने जो मुलाकात की बात करी है, आपको यकीन भी नहीं होगा कि वो अनुभव मैं बताता हूँ। जब हम 10-12 साल के थे तब से गुरुजी हमारे को ना सफेद कपड़ों में देखते थे और वो बड़े ऊँचे होते थे, मतलब आम आदमी से बड़ा कद होता था। हम उसमें ये अनुभव लगाते थे भाई हनुमान जी ने हमारे को ना सफेद कपड़ों में दर्शन दिए, क्योंकि हम सब कुछ हनुमान जी के ऊपर डालते थे, हनुमान जी ही हमारे सब कुछ है। तो हम सोचते थे ये हनुमान जी ना ब्राह्मण का रूप धारण करके और सफेद कपड़ों में, सफेद कमीज पजामा में हमारे को दर्शन दिए हैं।
क्या आप यकीन के साथ कह सकते हैं कि वो संत रामपाल जी महाराज जी थे?
हाँ, हम यकीन के साथ कह सकते हैं, क्योंकि वो चेहरा मिलता था। जो आज गुरुजियों का चेहरा है, जो संत रामपाल जी का चेहरा है, जो परमात्मा का वो चेहरा है, वो वहाँ से मिलता था। और मिलने के बाद में हमारे को पता लगा भाई ये चेहरा था वो जो हमारे को दर्शन देता था। और वही मिसिज ने बताया क्योंकि भाई ये चेहरा है वो।
लेकिन हमारा सवाल ये है कि जब आप आश्रम में जाते हैं, संत रामपाल जी महाराज जी से आशीर्वाद लेते हैं, तो पहला अनुभव आपका कैसा रहा?
सबसे बढ़िया अनुभव हमारा ये रहा कि जब संत रामपाल जी किसी को भी आशीर्वाद देते हैं, मतलब एक से नहीं सबसे, कि वो बिल्कुल ही एक तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन होकर के फ्रेश हो जाता है, कि वो उसका जो शरीर है बिल्कुल हल्का हो जाता है अंदर से।
संत रामपाल जी महाराज जी के साथ आपकी क्या बातचीत हुई, पहली मुलाकात?
पहली मुलाकात में हमारे संत रामपाल जी महाराज से, यानी कि परमात्मा से मेरी ये बात हुई भी परमात्मा ये काम सबसे कठिन है और ये करना भी औखा है, इस पे चल पाएंगे या नहीं चल पाएंगे। तो परमात्मा ने मेरे को जवाब दिया भी ये शेर की और हाथी की लड़ाई है, जीतेगा शेर, डटिया रहे। तो जब हमने कहा भी, क्योंकि हमने पहले इसको देख रखा था पिछले अनुभवों से भी ये तीर तुपक तलवार कटारी इनसे औखा है, अगर ये तो सहन कर जाएगा, क्योंकि शब्द को सहन नहीं कर सकता बंदा, और इसमें शब्द सुनने पड़ते हैं इस लाइन में। तो इस लाइन में शब्द सुनने के बाद में आदमी का सतर कभी भी गिर सकता है, क्योंकि हमारे ऋषि मुनि तपस्वियों का अगर अनुभव देखें तो गिरे हैं।
क्या आपकी कभी कोई देवी देवताओं से भी बातचीत हुई है? आप काफी सालों से पुजारी रहे हैं, इस बारे में आपका क्या अनुभव रहा?
हमारा इस बारे में ये अनुभव है कि हमारे देवी देवताओं से कोई ऐसी देवी देवता नहीं है जिससे हमारी बात ना हुई हो और खुलकर के बात हुई हुई है। लेकिन
सर, लोगों का इस बात पे विश्वास करना बेहद मुश्किल है, क्योंकि सर लोग कैसे विश्वास करेंगे? वो अमरनाथ जाते हैं, केदारनाथ जाते हैं, सर दर्शन करना तो दूर की बात है, लोगों को पत्थर की मूर्ति तक के दर्शन नहीं होते, और आप कहते हैं कि मैंने सभी देव देवताओं से बात की है। सर, अपने आप में विश्वास करना काफी मुश्किल है।
अगर आप हमारे ऊपर विश्वास करते हो, इस अनुभव के ऊपर विश्वास करते हो, भी देवी देवता बात करते हैं या नहीं करते, आपने ये विश्वास करना होगा। आप अपनी साधना को लेकर के देखिए और पिछलों की साधना को मिला करके देखिए कि देवी देवता तो आपके सामने हो जाएंगे, ये कोई दूर नहीं है जीव से, ये तो बहुत ही नजदीक का मामला है। जैसे हम रेलवे स्टेशन पे जाते हैं, रेलवे स्टेशन से जो बाहर दुकानें लगी हैं वो क्या आपके लिए औखी हैं? कोई औखी नहीं, वो सब दिख तो रही है आपको। इसी प्रकार से परमात्मा के लोक से ये तो बहुत नीचे की दुकानें हैं सारी, और इनसे बात करना ये वो कोई औखा काम नहीं है। औखा काम तो सिर्फ आपका ये है भी इन ग्रंथों पे विश्वास करना। अगर आप ग्रंथ के ऊपर डट गए, पहले ग्रंथ पे डटो, फिर संत रामपाल जी पे डटोगे।
सर, आपकी सारी बातें सही है, संत रामपाल जी महाराज जी का ज्ञान भी सही है, उनसे नाम दीक्षा लेने के बाद लोगों को लाभ भी मिलते हैं यदि आपकी बात माने तो। लेकिन सर, लोगों का फिर भी ये सवाल रहता है कि संत रामपाल जी महाराज जेल में क्यों हैं?
आज जो हमारा वातावरण है, संत रामपाल जी अकेले एक साइड, लाखों संत एक साइड, लाखों संतों का अज्ञान एक साइड, ये ज्ञान एक साइड, ये ज्ञान के जो अज्ञान है उसके ना हाथ लंबे होते हैं और जो ज्ञान है उसके पैर पक्के होते हैं। इसलिए इस ज्ञान को लेने में और देने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि हम कई लाखों सालों से, अरबों खरबों से हम अज्ञान के ऊपर अरूढ़ थे और उस अरूढ़ता को मिटाने में अब टाइम लगेगा। इसलिए SaintRampalji जेल में जाओ, चाहे SaintRampalji बाहर रहे, लेकिन आप ज्ञान लेकर के SaintRampalji से जुड़िए, SaintRampalji आपके साथ होंगे, ये गारंटी है।
सर, आपने बड़ी ही ईमानदारी के साथ सभी सवालों का जवाब दिया और धर्म के अंदर फैल रहे पाखंडवाद के बारे में भी आपने खुलकर बात की। तो सर, आखिर में आपसे ये सवाल ये है कि आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं जो आज भी धार्मिक पाखंडवाद के शिकार हैं?
मैं भगत समाज को प्रार्थना करना चाहता हूँ। संदेश तो SaintRampalji ने इतना दे दिया कि कोई ऐसा कोना नहीं छोड़ा जहाँ संदेश ना पहुँचा हो, लेकिन यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ समाज को भी बार बार यहाँ कुछ ना कुछ घटना हर रोज वापर रही है SaintRampalji के प्रति या उनके अनुयायियों के प्रति। मतलब अनुयायी भी जैसे तैसे कर करके प्रचार कर रहे हैं, SaintRampalji तो है ही प्रचारक। तो उसमें सबसे पहले हमने ये देखना चाहिए भी ये कहना क्या चाहते हैं, कह क्या रहे हैं। अस्सी रुपए की बुक हमारी छपती है, हम बीस रुपए में उसको दे रहे हैं, उसमें कोई एक ऐसा शब्द देखो जो SaintRampalji ने अपने पल्ले से लिख दिया हो, वो निकालो कमी। तो हमारा ग्रंथ को अच्छी तरह से पढ़ करके और फिर SaintRampalji से जुड़ो या किसी से भी जुड़ो, लेकिन उसको बिल्कुल तोल लो आप, नीट एंड क्लीन हो जो, और नीट एंड क्लीन होते ही आपको <clears throat> जो सुख की लहर है वो उसी टाइम दौड़ जाएगी कनेक्शन होने से। क्योंकि जैसे स्विच ऑन ऑफ करो, लाइट आ गई चली गई।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सच।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी SaintRampalji महाराज के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें आठ दो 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 आठ आठ शून्य पाँच चार एक, आठ दो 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 आठ आठ शून्य पाँच चार दो, आठ दो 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 आठ आठ शून्य पाँच चार तीन, आठ दो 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 आठ आठ शून्य पाँच चार चार। हमारी।